हाय फ्रेंड्स, मैं हूं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस, मैं जैसा कि आप लोग को Machine Design के chepter-5 Design of joint, मतलब डिजाइन जोड़ों का डिजाइन के बारे में कुछ ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं जो आपके एग्जाम के बेस पे काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि आप लोग को नेक्स्ट क्लासेस में नकल जोड़ के बारे में बात किया था, तो वहाँ पे अगर वो क्लास नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसकी लिंक दे दी है, वहाँ पे आप जाके वॉच कर सकते हैं। तो चलिए, मैं जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं लटकन कड़ी जोड़, मीन्स यहाँ पे इसकी इंग्लिश में क्या कहते हैं, suspension Link Joint के नाम से भी जाना जाता है। आप देखे होंगे घरों में, या फिर कहने का मतलब है ब्रिजों वगैरह के पास गए होंगे तो आपका खंभे का जो स्टाइल होता है, मतलब खंभे लगे होते हैं और खंभे में कुछ आपका एलईडी बल्ब के टाइप में लगे होते हैं, मतलब कुछ आपका इस प्रकार से लगाए जाते हैं, लगाए जाते हैं कि नहीं लगाए जाते हैं। तो वो जोड़ ये यहाँ से यहाँ तक का मतलब वो जोड़ किन के माध्यम से जोड़ा जाता है, तो आपका लटकन जोड़ के माध्यम से जोड़ा जाता है। ठीक है, कहने का मतलब है ये आपका ये पार्ट एक लटका हुआ है और वहीं पे एक पार्ट को क्या किया गया है, हम सही रूप से फिक्स कर दिए गए हैं। ठीक है, तो ऐसा जोड़ मतलब इस प्रकार सा जोड़ ये क्या कहलाता है, आपका लटकन जोड़ के अंतर्गत आता है। चलिए मैं डिफिनीशन के माध्यम से देखेंगे तो डिफिनीशन के माध्यम से देखने के बाद आपको एक फिगर के माध्यम से दिखा दिया जाएगा जिससे आप समझ सकते हैं उस टॉपिक को। तो यहाँ पे हमारा डिफिनीशन क्या कहता है कि लटकन पुलों की कड़ियों के सिरे प्रायः चौड़े होते हैं, मतलब जो लटकन की पुलों की कड़ियाँ होती हैं वो जो उसका सिरा होता है वो क्या होता है, आपका चौड़ा होता है। वहीं पे कड़ी के सिरों पर पिन के लिए एक छिद्र का निर्माण करने से जो सिरे कमज़ोर हो जाते हैं, मीन्स कहने का मतलब है कि जो आपका मतलब आपकी लटकन जोड़ में कितनी कड़ियाँ होनी चाहिए, आपकी तीन कड़ियाँ होनी चाहिए, होनी चाहिए कि नहीं हो। और वहीं पे आपका नकल joint में क्या बताया गया था, मतलब जो नकल पिन में था, नकल पिन में आपका कुछ इस प्रकार से मैंने बताया गया था कि नहीं बनाया गया था आपका। तो यहाँ पे ये पार्ट और ये पार्ट और ये पार्ट, मतलब तीन जगह से कमज़ोर हो रहे हैं, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ऐसे कुछ मतलब कहने का मतलब है एक कई सारे पार्ट टूटने का चांसेस भी हो सकता है। ठीक है, बाय द वे, तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे जब क्या होते हैं कड़ियों में छिद्र कर दिए जाते हैं तो उनका जो पार्ट होता है वो क्या हो जाता है, आपका कमज़ोर हो जाता है। आगे देखेंगे, उन्हें पर्याप्त मजबूत बनाने के लिए छिद्र के स्थान पर कड़ियों की चौड़ाई कम करके पिन के व्यास जितनी अतिरिक्त बनाई जाती है। मतलब क्या होता है, जो उन कड़ियों में छिद्र लगाए जाते हैं, मतलब उन पट्टिकों में जो छिद्र बनाया जाता है उनके कारण कमज़ोर हो जाते हैं, उनके स्थान पर एक छोटे छिद्र, मतलब पर्याप्त मजबूत, मतलब उसके स्थान पर एक छोटी चौड़ाई के बेस पर क्या की जाती है, पिन के माध्यम से, व्यास के माध्यम से उस छिद्र बना दिया जाता है और छिद्र बनाने के बाद क्या किया जाता है, उन दोनों कड़ियों को जोड़ लिया जाता है। आगे देखेंगे, इन कड़ियों की सहायता से मशीनी युक्तियां, suspension ब्रिजों आदि के ढांचे लटके होते हैं। वही बताया गया आई होप यहाँ पे आप लोग को ये फिगर देख के आपको एकदम इजी ढंग से समझ में आ सकता है। यहाँ पे आप दिखाएंगे गया है ये आपका ये पट्टिका हो गई और ये पट्टिका, और वहीं पे आपका ये मुख्य कड़ी आप देख सकते हैं, देख सकते हैं कि आपके घरों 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 में आप देखे होंगे कि क्या होता है कि कहीं ना कहीं क्या कर दिया जाता है, आपका जो छज्जे वगैरह निकाले जाते हैं, जो छज्जे वगैरह निकाले जाते हैं वो किन के माध्यम से जोड़ के, मतलब किन कौन से जोड़ के अकॉर्डिंग आते हैं। आप एग्जाम्पल ले लीजिए, आपको मैं एग्जाम्पल यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या एग्जाम्पल, आप घरों में देखे होंगे छज्जे को, छज्जे को क्या किया जाता है, छज्जे जब उसे मतलब जब उसे बनाया जाता है तो क्या किया जाता है, उनके सीखों के माध्यम से उसे बिछा दिया, मतलब दीवार के माध्यम से भी बिछाया जाता है और नीचे भी फिक्स किया जाता है, और फिक्स करने के बाद उसे लेवल मतलब एक अकॉर्डिंग में एक तरफ क्या किया जाता है, फिक्स कर दिया जाता है, बल्कि जो दूसरी तरफ होता है हमारा वो एकदम लटका रहता है, मतलब लटकन प्रकार का हो जाता है, और वहीं पे ऊपर से भी क्या किया जाता है, दीवार उठा दी जाती है। तो वो पार्ट मतलब वो जोड़ क्या कहलाता है आपका, लटकन जोड़ के अंतर्गत आता है। बात करें यहीं पे आपका ये Machine Design है, मतलब मशीनों में कहाँ प्रयोग किया जाता है, तो जैसा कि आप लोग को पता होगा कि यहाँ पे जो ट्रैक्टर वगैरह आप देखे होंगे, ट्रैक्टर वगैरह देखे होंगे तो क्या होता है, उनमें विभिन्न प्रकार के क्या हो जाता है आपका ये लटकन जोड़ का प्रयोग कर किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको जो ब्रिज वगैरह बनाए जाते हैं उनमें भी प्रयोग किया जाता है। आप एग्जाम्पल के थ्रू समझ समझ चाहते हैं तो क्या होता है, जो आपको लाइनिंग वगैरह में देखे होंगे, मतलब क्या रोड वगैरह में देख, रोड वगैरह पे देखे होंगे तो रोड पे एक खंभा लगा होता है, खंभा लगा होता है कि नहीं लगा होता है, लगा होता है। क्या किया जाता है, उनमें एक रॉड के माध्यम से, रॉड के माध्यम से उसे क्या किया जाता है, लाइट लगाई जाती है। इस प्रकार से आपका कुछ देखे होंगे कि नहीं, फिगर देखे होंगे, देखे होंगे तो वहाँ पे क्या होता है कि आपका ये कड़ी मतलब ये एक नट के माध्यम से, एक बोल्ट नट बोल्ट के माध्यम से क्या किया जाता है, उसे फिक्स कर दिया जाता है। मतलब कहने का मतलब है कि एक, एक सिरा को क्या किया जाता है, फिक्स कर दिया जाता है, वहीं पे दूसरे वाले सिरे को क्या कर दिया जाता है आपका, वैसे छोड़ दिया जाता है, मतलब लटकन प्रकार का कर दिया जाता है। तो वो जोड़, वो स्थिति, वो पिंड का आकार, वो क्या कहलाता है आपका, लटकन जोड़ के अंतर्गत आता है। ठीक है, आई होप गाइस यहाँ पे आपको लटकन जोड़ के बारे में पूरा एकदम एकदम इजी ढंग से समझ में आया होगा। तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।